नमस्कार दोस्तों, education job helpline के एक और हेल्पफुल वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम राजस्थान पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय Bikaner में जो Rpvt exams 2020 की प्रवेश परीक्षा के फॉर्म निकले हुए हैं अभी की डेट में, तो उसके बारे में फुल इन्फॉर्मेशन वीडियो देने वाला हूं। दोस्तों आप इस डिप्लोमा को किस प्रकार से करेंगे और किस किस प्रकार फॉर्म भरे जाएंगे, इसका इन फ्यूचर क्या क्या स्कोप रहने वाला है, उसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं, उसके बारे में फुल इन्फॉर्मेशन वीडियो आज के इस मिलेगा दोस्तों। तो इसी प्रकार की education अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Rpvt की। दोस्तों Rpvt एक तरीके से राजस्थान प्री वेटनरी टेस्ट इसको इसकी फुल फॉर्म है। तो ये जो हर साल राजस्थान में जो वेटनरी टेस्ट के डिप्लोमा होते हैं या डिग्री कोर्स होते हैं उसके एंट्री के लिए एक कोर्स है जो pre test करवाया जाता है आरपी राजस्थान चिकित्सा विश्वविद्यालय Bikaner की तरफ से, तो उसको Rpvt बोला जाता है। Rpvt के दोस्तों हर बार फॉर्म इस बार थोड़े जल्दी आते हैं, लेकिन कोरोना के कारण इस बार थोड़े लेट हुए हैं लॉकडाउन से। तो दोस्तों इनकी जो नोटिफिकेशन है वो फुल जारी हो चुका है। तो आज के इस वीडियो में क्या एलिजिबिलिटी है, क्या फ्यूचर स्कोप, उसके बारे में पूरी बात करने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले हम अगर हम Rpvt के बेनिफिट्स की बात करें तो दोस्तों Rpvt एक Veterinary के सेक्टर में आप आगे बढ़ सकते हैं। इसमें Animal डॉक्टर बहुत ही अच्छा जॉब स्कोप रहता है इसमें आपके, क्योंकि नॉर्मली अगर कोर्सेज देखते हैं आप B Ed, S T education courses वगैरह, तो वहाँ आपको बाद में बहुत ज़्यादा कंपटीशन के फाइट्स करने पड़ेंगे और आपको बहुत ज़्यादा मतलब एक तरह से बेरोजगारी की शंका रहेगी। लेकिन अगर आप इन कोर्सेज में आगे बढ़ते हैं तो आप कहीं ना कहीं आपके गवर्नमेंट Jobs में होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि Animal डॉक्टर की लगातार अच्छी खासी भर्तियाँ निकलती रहती है, कंपाउंडर से लेकर अलग अलग सेक्टर से। तो दोस्तों इसमें आपके गवर्नमेंट जॉब के बहुत अच्छे चांसेस रहते हैं। तो प्री वेटनरी टेस्ट बेनिफिट्स किसी के छुपे हुए नहीं है, बहुत ही अच्छा और प्रैक्टिकल डिप्लोमा और सोशल सक्सेसफुल के साथ में बहुत अच्छा कोर्सेज है। अगर हम प्री वेटनरी टेस्ट के जो ऑनलाइन आवेदन की बात करते हैं अगर, तो ऑनलाइन आवेदन दोस्तों कल से हैं और परीक्षा 9 अगस्त को इसकी होगी। परीक्षा 9 अगस्त को इसकी जो न्यूज़पेपर की न्यूज़ है उसको हम लोग चल तो देख लेते हैं दोस्तों। परीक्षा जो इसके फॉर्म है दोस्तों 13 मई से शुरू हो जाएंगे, उसकी 5 जून इसकी लास्ट डेट नॉर्मल फिर और लेट फीस के साथ आप 11 जून तक इसमें फॉर्म भर सकते हैं। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट rajuvas dot O R G है, वहाँ से आप ऑनलाइन अप्लाई आपको घर बैठे करना है। प्री वेटनरी टेस्ट जो परीक्षा 9 अगस्त 2020 को 10 बजे से 1 बजे के बीच में करवाई जाएगी। राजस्थान का मूल निवासी होना चाहिए और 31 दिसंबर 2020 तक न्यूनतम 17 वर्ष की उम्र होनी चाहिए। अगर हम एलिजिबिलिटी की बात करते हैं शॉर्ट एंड स्वीट में, आवेदक को ट्वेल्थ होनी चाहिए, जैव विज्ञान और बायोटेक्नोलॉजी से उत्तीर्ण होना आवश्यक है। जो अभ्यर्थी इस वर्ष की जो ट्वेल्थ में एग्जाम में बैठे हैं उनका भी परिणाम शेष है, फिर भी वो इस परीक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं, मतलब अपेयरिंग वाले भी इसमें अलाउ हैं। अब अगर हम इसकी विज्ञप्ति जो पूरी फुल विज्ञप्ति की बात करते हैं तो राजस्थान प्री वेटनरी टेस्ट की जो विज्ञप्ति है Rajasthan University of and Animal Science जो विज्ञान Bikaner की तरफ से निकली हुई है, तो इसमें सबसे पहला डेट शेड्यूलिंग ही हम देखते हैं। जो एप्लीकेशन है दोस्तों तेरह मई से पाँच जून के बीच है। लेट फीस के साथ आप ग्यारह जून तक अप्लाई कर सकते हैं। इसकी छब्बीस सौ रुपये आपकी फीस रहने वाली है। इसके बाद लेट फीस के साथ अगर आप अप्लाई करते हैं लास्ट के दिनों में पाँच हज़ार दो सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा लग जाएगा। नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से आपको इसको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। नौ अगस्त 2020 को एग्जाम होगा दस बजे से एक बजे के बीच। Centre located Bikaner and Jaipur, दो इन दो सिटीज़ में सेंटर रहेंगे और हर साल लगभग यहीं सेंटर रहते हैं। इसकी एलिजिबिलिटी वगैरह और रिजर्वेशन कैटेगरीज वगैरह सारा जो राजस्थान सरकार के नियम है उस अकॉर्डिंग पूरा रहने वाला है। तो दोस्तों हम हिंदी की जो इसकी विज्ञप्ति है इसमें फुल फॉर्म देख लेते हैं। आपको Rajuvas डॉट ओ आर जी से आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा, इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। शैक्षणिक योग्यता की हम बात करते हैं तो मान्यता प्राप्त शिक्षा बोर्ड से टेन प्लस टू होना चाहिए, उसके समकक्ष होना चाहिए। एक तरह से भौतिक, रसायन और जैव विज्ञान या एग्रीकल्चर के जो सब्जेक्ट है उसके साथ उत्तीर्ण होना आवश्यक है। इसमें प्राप्तांकों की मेरिट के आधार पर होगा, मतलब आप जो Rpvt का टेस्ट देंगे उसकी जो मेरिट है उसके आधार पर हो जाएगा। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड मंडल, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर, जो राजस्थान अजमेर है उसकी समकक्षता से होना चाहिए। अगर आपने दूसरे बोर्ड से भी अगर ट्वेल्थ की है तो वो आप वेबसाइट पर जाकर कंप्लीटली देख सकते हैं। आयु सीमा की बात करते हैं तो इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस को दोस्तों आपको न्यूनतम सत्रह वर्ष और अधिकतम छब्बीस वर्ष की आपकी आयु होनी चाहिए। छब्बीस ने दोस्तों अट्ठाईस से ट्वेंटी एट वर्ष आपकी आयु होनी चाहिए। उसमें भी अलग अलग रिजर्वेशन कैटेगरी को छूट का प्रावधान किया हुआ है। संस्थानों की संख्या की बात करते हैं दोस्तों तो कुल इक्यासी संस्थान हैं जो प्रवेश के लिए उपलब्ध है। निजी संस्थानों में जो कुल सीटें हैं उसमें पंद्रह प्रतिशत प्रबंधन सीटें हैं जिनमें संस्थान के द्वारा अलग से आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाएंगे। मतलब इक्यासी है, उसमें से पंद्रह जो है मैनेजमेंट सीटें अलग है। उसके अलावा मैनेजमेंट सीटों के अलावा अन्य सीटों पर Rpvt के थ्रू एडमिशन होंगे, तो उसके थ्रू विभागीय कार्मिकों है तो जो पाँच पाँच सीटें हैं वो जो जिनके गार्जियन वगैरह तो इस पशुधन विभाग में है उनके लिए आरक्षित है। आरक्षण राजस्थान सरकार के नियमानुसार देय होगा। अध्ययन का माध्यम हिंदी या अंग्रेजी माध्यम में संचालित होगा। पशु चिकित्सा पशु विज्ञान महाविद्यालय Bikaner का परीक्षण माध्यम केवल अंग्रेजी। जो अलग अलग महाविद्यालय में अलग अलग एलिजिबिलिटी डायरेक्टर हैं तो वो आप ज़रूर आप वहां से पूरा कंप्लीटली देख पाएंगे। दोस्तों जो आपका पाठ्यक्रम का वार्षिक शुल्क है, व्यावसायिक शुल्क, वो चालीस हज़ार रुपये है, एक किस्त में देय होगा। व्यावसायिक शुल्क के अतिरिक्त जो संस्थान की फीस वगैरह है, जयपुर, जोधपुर, कोटा, उदयपुर स्थित राजकीय पशु पालन संस्थानों में व्यावसायिक शुल्क नहीं लिया जाएगा। मतलब आपका अगर गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन होता है तो आप व्यावसायिक शुल्क से बच जाएंगे। अगर आपका प्राइवेट कॉलेज में आपका सिलेक्शन होता है तो फिर आप उसमें पीछे रहेंगे और आपको फिर ना कहीं फीस को पे करना होगा। चयन प्रक्रिया दोस्तों आपका जो है आवंटन, संस्थान आवंटन वगैरह Bikaner में काउंसलिंग की व्यवस्था नहीं है। संस्थान का आवंटन आवेदन फॉर्म में जो आप भरते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको राज्य स्तरीय मेरिट के आधार पर किया जाएगा। फिर आप जब काउंसलिंग में महाविद्यालय में जाएंगे तो वहाँ बिल्कुल वेरीफाई किया जाएगा कि आपने जो कैटेगरीज वगैरह भरी है वो सही है नहीं, तो इसलिए आपको बिल्कुल ही कंप्लीटली सही इंफॉर्मेशन देनी है पूरे पाठ्यक्रम में। दोस्तों इसकी अगर आप कुछ क्यूरीज है तो आप इस हेल्पलाइन नंबर पर भी संपर्क कर सकते हैं, eight five six zero double eight four zero eight seven. और इसके बाद आवेदन फॉर्म का आपको भरकर कंप्लीट में जो कॉलेज में रिपोर्टिंग के समय इसको अवेयर के रखना है और इसमें जो अप्लाई करके और अन्य प्रमाण पत्र के साथ एक तथ्य सत्यापित करके संबंधित कॉलेज में जो रिपोर्टिंग के समय आप जाएंगे उस टाइम आपको जमा करना है। तो दोस्तों जल्दी से Rpvt का ये फॉर्म अप्लाई कर दीजिए, बहुत ही अच्छे हैं। और इसमें डिप्लोमाज वगैरह में अगर आप एंट्री लेंगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा ये टेस्ट Veterinary रहने वाला है। अगर आप एलिजिबिलिटी अकॉर्डिंग योग्य हैं तो आपको जरूर ये कोर्स करके अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए। दोस्तों इसी प्रकार की education update के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें। मिलेंगे अगले और किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।